प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने बुधवार को ncp के कद्दावर नेता nawab malik को गिरफ्तार कर लिया है। बताया गया है कि जिस मामले में उनकी गिरफ्तारी हुई है वह underworld डॉन dawood ibrahim से जुड़ा मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है। ईडी इस पूरे मामले में जिस पहलू की जांच कर रही है उसका जिक्र पहले ही भाजपा नेता और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस nawab malik को घेर चुके हैं। पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस ने nawab malik पर underworld से संबंध रखने के आरोप लगाए थे। उन्होंने कहा था कि मलिक ने underworld के दो लोगों से जमीन का सस्ते में सौदा किया था। उन्होंने कहा था कि सरदार shahawali khan उन्नीस सौ तिरानवे बम ब्लास्ट का गुनाहगार है, जिसने टाइगर मेनन का सहयोग किया था। दूसरे शख्स मोहम्मद salim patel का जिक्र करते हुए कहा कि वह dawood ibrahim का आदमी था, जिसे देवेंद्र फडणवीस ने हसीना पारकर का ड्राइवर बॉडीगार्ड बताया। पूर्व सीएम ने कहा कि हसीना पारकर जब दो हज़ार सात में arrest हुई तो salim patel भी arrest हुआ था। रिकॉर्ड से पता चला है कि दाऊद के फरार होने के बाद हसीना के नाम से जो संपत्तियां जमा होती थी उसका पावर ऑफ अटर्नी सलीम के पास था। पूर्व सीएम फडणवीस ने आरोप लगाया कि कुर्ला में एलबीएस रोड पर एक तीन एकड़ जगह है जो काफी महंगा इलाका बताया जाता है। इस जमीन की एक रजिस्ट्री सोलिडस नाम की कंपनी के नाम पर हुई, जो कि nawab malik के परिवार की है। जमीन की कीमत काफी ज्यादा थी, बावजूद इसके लिए सिर्फ तीस लाख रुपए दिए गए। फडणवीस ने कहा कि nawab malik के परिवार ने इस जमीन की कीमत को साढ़े तीन करोड़ रुपए दिखाया ताकि स्टाम्प ड्यूटी कम भरनी पड़े। वहीं पूर्व सीएम के आरोपों को निराधार बताते हुए nawab malik ने पलटवार करते हुए कहा कि जिस जमीन का जिक्र हो रहा है वह उनके परिवार ने पहले ही एक गोदाम के लिए किराए पर ले रखी थी, बाद में उसका मालिकाना हक सॉलिडस द्वारा लिया गया। जमीन की मूल मालकिन मुनीरा पटेल थी, जो खुद हमें जमीन बेचने आगे आई थी। हालांकि उन्होंने अपनी जमीन की power of attorney salim patel को दी थी। गौरतलब है कि जिस सॉलिडस इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड के जरिए ये सारे सौदे किए गए उसे उन्नीस सौ तिहत्तर में nawab malik के परिवार ने ही खड़ा किया था। फिलहाल nawab malik के बेटे aamir nawab malik और उनकी पत्नी महजबीन nawab malik इस कंपनी के निदेशक हैं। Video desk amar ujala dot com.
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।